नमस्कार, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रमोशन के ऊपर कि कौन से स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा और कौन से स्टूडेंट को प्रमोट नहीं किया जाएगा, कौन से स्टूडेंट प्रमोशन के लिए एलिजिबल है और कौन से स्टूडेंट प्रमोशन के लिए एलिजिबल नहीं है, उसके बारे में बात करेंगे और साथ में बात करेंगे कि प्रमोशन फॉर्म कब जारी किया जाएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, एंड तक देखिए और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए हम उस नोटिस के ऊपर चलते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, आप सभी स्टूडेंट जानते हैं, और अगर आप ये नोटिफिकेशन को सही ढंग से पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कि फोर नंबर पॉइंट से आपको प्रमोशन फॉर्म के बारे में बोला गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर नंबर पॉइंट्स में कि will university provide some option form, registration form for this scheme. इस स्कीम के लिए मतलब प्रमोशन स्कीम के लिए आपको यूनिवर्सिटी जो है फॉर्म प्रोवाइड करेगा या फिर रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रोवाइड कराया जाएगा, जो कि ये यूनिवर्सिटी कराएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं कि the university will make provision of online registration willingness form as per university norms for such student. यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि यूनिवर्सिटी जो है ये एक रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन फॉर्म जारी करेगा या फिर विलिंगनेस फॉर्म। यहाँ पर विलिंगनेस फॉर्म के बारे में बता दूं कि विलिंगनेस फॉर्म प्रमोशन फॉर्म को ही बोला जा रहा है। तो यूनिवर्सिटी आपको फॉर्म जारी करेगा या फिर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाएगा। इसके बाद आपको प्रमोट होने के लिए आपको फॉर्म फिलअप करवाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं please keep checking our website for update. इस अपडेट के लिए आपको हर समय आपको इस अपडेट के लिए ignou की वेबसाइट को चेक करते रहना पड़ेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि the last date of submitting of the consent is tentatively thirty first January twenty one. यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि आपको थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन से पहले आपको ये प्रमोशन फॉर्म जारी कर दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे, यहाँ पे साफ तौर पर देख सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट को अभी भी कंफ्यूजन है कि कब जारी किया जाएगा प्रमोशन फॉर्म, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लास्ट डेट इसका थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन है। यहाँ पर अब ज़्यादा कुछ ज़्यादा दिन बचे हुए नहीं हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि आज इलेवन जनवरी ट्वेंटी वन हो चुका है और आज आप ये फॉर्म के बारे में देख सकते हैं कि थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन से पहले आपको प्रमोशन फॉर्म जारी कर देगा। और आप ये भी जानते हैं कि ignou की एग्ज़ाम आठ फरवरी ट्वेंटी वन से स्टार्ट है और अगर इस फॉर्म को 8 फरवरी के बाद ये जारी करता है तो इस फॉर्म का लाभ नहीं उठ नहीं लिया जा सकता है और ऐसा ignou करेगा भी नहीं, इससे पहले ही जारी कर देगा आपके एग्ज़ाम से पहले। आपको प्रमोशन फॉर्म को जारी कर देगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन से पहले जारी कर देगा। हम ये वीडियो इसीलिए बना रहे हैं कि कई सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर प्रमोशन फॉर्म कब जारी किया जाएगा या फिर कौन से स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन से स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा। तो आगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन से स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा या कौन से स्टूडेंट को प्रमोट नहीं किया जाएगा। जितने भी यूजी और पीजी के स्टूडेंट्स हैं उन सभी को प्रमोट किया जाएगा और कौन से स्टूडेंट को नहीं किया जाएगा उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। पहले बात कर लेते हैं कि कौन से स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा। अगर आप बैचलर डिग्री के स्टूडेंट हैं, जैसे B A G, B com जी और B S C, B S G के स्टूडेंट हैं तो आपको प्रमोट किया जाएगा। और एम ए, एम कॉम के स्टूडेंट्स हैं तो उनको भी प्रमोट किया जाएगा। और एम सी ए और बी सी ए के स्टूडेंट्स हैं तो उनको भी प्रमोट किया जाएगा। अब यहाँ पर बात रही कि अगर आप बैचलर डिग्री के स्टूडेंट्स हैं और आपने B A G, B com जी और बी एस जी के स्टूडेंट्स हैं और आपने जुलाई 2019 में अपना फर्स्ट ईयर का एडमिशन करवाया था या रजिस्ट्रेशन करवाया था तो आपको प्रमोट किया जाएगा और आप प्रमोशन के लिए एलिजिबल है। अब हम बात कर लेते हैं कि सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम स्टूडेंट के लिए, तो एमसीए और बीसीए जो होता है वो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम होता है। तो अगर आप एमसीए और बीसीए भी कर रहे हैं तो आपको भी प्रमोट किया जाएगा। अगर आपने एमसीए और बीसीए कर रहे हैं और आपने जनवरी 2020 में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था तो आप प्रमोशन के लिए एलिजिबल है और आप प्रमोट हो सकते हैं। अगर आपने एमए और एमकॉम के स्टूडेंट्स हैं और आपने जुलाई 2019 में अपना फर्स्ट ईयर का एडमिशन करवाया था, रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो आप प्रमोशन के लिए एलिजिबल है। आप एक बार फिर से ध्यान से सुन लीजिए कि कौन से स्टूडेंट प्रमोट हो सकते हैं। जो स्टूडेंट यूजी और पीजी के हैं, जैसे बीएजी, बीकॉम जी और बीकॉम बीएसजी के स्टूडेंट्स हैं और उन्होंने जुलाई 2019 में अपना एडमिशन लिया था फर्स्ट ईयर में, तो आप फर्स्ट ईयर में आप प्रमोट हो सकते हैं, आपको प्रमोट किया जाएगा। अगर आपने एमसीए और बीसीए के स्टूडेंट्स हैं और आपने जनवरी 2020 में रजिस्ट्रेशन करवाया था तो आपको प्रमोट किया जाएगा। अगर आपने एमए और एमकॉम के स्टूडेंट्स हैं और जुलाई 2019 में फर्स्ट ईयर है आपका, फर्स्ट ईयर में एडमिशन करवाया था तो आपको प्रमोट किया जाएगा। तो आप उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें जो स्टूडेंट प्रमोट होना चाहते हैं।